Hi everyone, welcome to my channel. आप इसी तरह खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने कार्य में सक्सेस होते रहिए गाइज। यहाँ पर आज की रीडिंग है गाइज कि आपके लव वन आपको क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। यहाँ पर देखते हैं, फोर फाइल रखे रहेंगे गाइज, वन मैसेज मिलेगा आपको कि आपके लव partner, आपके प्रेमी, लवर या स्पाउस आपसे क्या बात कहना चाह रहे हैं, अपने दिल की एक बात आपसे क्या बयां करना चाह रहे हैं। First option, second option, third option and fourth option. जल्दी से नंबर वाइज आप चुन लीजिए, फिर हम रीडिंग शुरू करेंगे कि आपके partner आपको क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। जिन्होंने फर्स्ट चुना है उनके लिए आया है कि तुम मेरे लिए जीवन में बहुत ज़्यादा ऊंचे स्थान पर रहती हो, मैं तुमको बहुत बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ और रिलेशनशिप में मैं तुम्हें हमेशा प्यार करता रहूँगा। कहने का मतलब ये है कि तुम मेरी ज़िंदगी हो, तुम मेरे दिल में जो है एक बहुत ही ग्रेटेस्ट रूप में रहती हो, एक ऊंचे स्थान पर रहती हो, यानी मेरे दिल में तुम्हारी जो जगह है बहुत ज़्यादा ऊंची है, अच्छी है मेरे लाइफ में, और इस रिश्ते को मैं ऑलवेज संभाल कर रखूँगा, ऑलवेज मैं हमेशा प्यार करूँगा। यहाँ पर दिया गया है गाइज, यानी बहुत बहुत ज़्यादा आपके पर्सन आपको प्यार कर रहे हैं, आपको बहुत ही ज़्यादा ग्रेटफुल कर रहे हैं, यानी आपको अपने दिल में बहुत ही प्यारी जगह, बहुत ही मेमोरेबल स्थान दे रहे हैं आपको। यहाँ पे लिखा गया है greatest of my life in our relationship I will always I love you, यानी मतलब मैं हमेशा तुमको प्यार करता रहूँगा, उसके लिए कोई रीज़न नहीं चाहिए, कोई कारण नहीं चाहिए, बल्कि तुम मेरे लाइफ में एक बहुत आ, मेरे दिल में तुम्हारे लिए एक अलग किस्म का जगह है, वो जगह स्थान जो है कोई नहीं ले सकता है। जिन्होंने सेकंड ऑप्शन चुना था, देखते हैं आपके लिए क्या आ रहा है। इसमें लिखा गया है कि world enough to tell you now wonder you are I love you, मतलब आपसे कहना चाह रहे हैं कि आ, मैं जो तुमसे कहना चाह रहा हूँ उसका कोई वर्ड नहीं है, उसका कोई शब्द नहीं है, उसकी कोई सीमा नहीं है, और ये जो मैं तुमसे कह रहा हूँ वो बहुत ही वंडरफुल है, यानी आश्चर्यचकित वाला शब्द है जिसकी कोई बंधन नहीं है, कोई सीमा नहीं है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ और बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ तुमसे। यहाँ पर बहुत बहुत ज़्यादा आपके लिए आपके partner, लव partner जो बोल रहे हैं कि।
तुम्हारे और हमारे प्यार के लिए कोई वर्ड नहीं है, कोई शब्द नहीं है, कोई वाक्य नहीं है कि मैं तुम्हारे सामने बयां करूँ। और हम दोनों का प्यार ही ऐसा है कि जो शब्दों से परे है, बल्कि ये जो प्यार है वो आँखों का प्यार है, दिल का प्यार है, शब्दों का प्यार नहीं है। बहुत ही प्यारा आपके लिए आया गाइस, जिन्होंने थर्ड ऑप्शन चुना था। देखते हैं आपके लिए क्या आ रहा है। यहाँ हमें दिया गया है guys, if you never ask to me pick between you for my dreams, I I would not know that say because being with you I my only dream, I love you. यानी कहने का मतलब ये है कि आपके पर्सन आपको बहुत दोनों के बीच में जो प्यार भरा सपना है, जो प्यार का सपना है कि हम दोनों एक साथ रहे, हम दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हैं, वो हमेशा ही कायम रहेगा। यानी कहना चाहते हैं कि तुमको मालूम नहीं है कि मैं विदाउट तुम्हारे कुछ भी नहीं हूँ, तुम्हारे बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ। तुम मेरी सपना हो, तुम मेरी दिल हो, तुम मेरी धड़कन हो। हमारे दोनों के बीच में जो प्यार का ड्रीम है वो बहुत ही सच्चा है, बहुत ही पावरफुल है। मैं तुमको बहुत बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। और if you never ask me, और तुम मुझसे कभी मत पूछना कि मैं तुम्हें कितना प्यार करता हूँ। बहुत ही बहुत ही ज़्यादा पावरफुल मैसेज निकल के आया आपके लव वन का गाइस, जिन्होंने फोर्थ फाइल चुना था, जिन्होंने फोर्थ फाइल चुना था आपके लिए आया है guys, I would climb a thousand mountain to see you smile. यानी आपके partner आपसे कहना चाह रहे हैं कि तुम्हारे एक स्माइल पर, तुम्हारे एक छोटी सी मुस्कान पे मुझे वो खुशी मिलती है जो हजारों ऊंचे पहाड़ चल चढ़कर मिलता है। यानी जो लोग माउंटेन चढ़ते हैं, सबसे ऊंची चोटी पर जाकर जो खुशी मिलती है चढ़ने वालों को, उसी तरह एक तुम्हारी प्यारी सी छोटी सी हंसी देखकर मुझे उतनी खुशी मिलती है गाइज। यानी तुम्हारे कहने का मतलब है, आपके लव वन बोलना चाह रहे हैं कि तुम्हारी स्माइल बहुत प्यारी है, बहुत ही अच्छी है, इसको देखकर मुझे बहुत बहुत ज़्यादा खुशी होती है, आनंद मिलता है। और इस खुशी के लिए, इस स्माइल के लिए, इस मुस्कान के लिए मैं बहुत ज़्यादा कुछ भी कर सकता हूँ। यानी वो खुशी हमको मिलती है जो कि एक पर्वतारोही को पर्वत चढ़ने पर मिलता है। और ये भी बहुत ही प्यारा इस स्माइल जो आपकी है उस पर मरते हैं, उनको बहुत ज़्यादा खुशी होती है, बहुत ज़्यादा आनंद आता है, क्योंकि आपकी स्माइल ही बहुत ही प्यारी है गाइज़ यहाँ पर। तो आपका भी जो मैसेज था बहुत ही बहुत ही ज़्यादा स्वीट था, बहुत ही प्यारा था आपके लिए। अगर आपको लाइक लगता है तो कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you everyone.